Om Shanti. आज 5 April 2022 हम सुन रहे हैं प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे, बाप, टीचर और सदगुरु तीनों ही परम प्रिय है, तीनों ही एक है, तो याद करना भी सहज होना चाहिए। दुनिया में तीन अलग अलग है, यहाँ बाबा समझाते हैं तो तीन तुम्हारा एक में समाया हुआ है, तो इसीलिए भगवान को याद करना कोई मुश्किल नहीं होना चाहिए। आज का प्रश्न है, इस कलयुग में सदा जवान कौन रहता है और कैसे? उत्तर, यहाँ रावण सदा जवान रहता है। मनुष्य भल बुरा हो, लेकिन उसमें जो विकार है, क्रोध है, वो कभी बुरा नहीं होता, यो सदा जवान रहता है। ये महत्वपूर्ण बात बाबा समझाते हैं। ये दुनिया में तो बहुत नियम उल्टा चलता है, जो रावण का राज्य में ही संभव होता है। तो मरने तक भी विकार की आश बनी रहती है। बाबा कहते हैं बच्चे काम महाशत्रु है, परंतु मनुष्य का वही परम प्रिय है, मित्र है, इसलिए एक दो को तंग करते रहते हैं। तो ये जमाना ही उल्टा चल रहा है, कलयुग दुनिया है, रावण का राज्य है। आज का गीत है, मैं एक नन्हा सा बच्चा हूँ। ये दुनिया को बदलने के लिए भगवान हमें बहुत बड़ा दायित्व दिया है। om shanti. बाप, बच्चे बाप को याद करते हैं ना, समझते हैं इस हम इस समय माया अथवा रावण बलवान की तो जंजीर में फंसे हुए हैं, इसीलिए बच्चे बाप को याद करते हैं, भगवान को शरण करते हैं। बाप कहते हैं इसमें छुड़ाने वाला समर्थ मैं ही हूँ। बाबा समझाते हैं तुम्हें कोई चिंता करने का कोई बात नहीं है। तुम बच्चे जानते हो ना, हम आत्माएं बलहीन है, रावण ने बलहीन बना दिया है, कंगाल बना दिया है, तो वो तो ज्ञान कोई मनुष्य में नहीं है। रावण क्या चीज़ है, बाप क्या तो वस्तु है। तो बाप कौन होता है? बाप बेटे बच्चों को ज्ञान देते हैं, तुम कितने सर्वशक्तिमान विश्व के मालिक थे, आज क्या हो गया तुम्हारा, तुम कितना कंगाल बन गई हो, अब कितना कंगाल निर्बल हो गई हो। इसलिए सब पुकारते हैं, हे परमपिता परमात्मा, हमको आकर इस रावण के जंजीर से छुड़ाओ, ये दुख का दुनिया से हमें ले चलो सुख का दुनिया में, हे पतित पावन आओ। ये भिन्न भिन्न नाम तो लेकर के हमें भगवान को याद किया ना, तो वही पतितों को पावन बनाने वाला है। तो सच्चा शक्तिशाली सर्वशक्तिमान बाप हमारा पक्ष में है, हमारा साथ है। इस समय है रावण राज्य, स्वर्ग को तो राम राज्य नरक को रावण राज्य कहा जाता। रावण भी बलवान है, राम भी बलवान है, क्योंकि तो दोनों ही आधा आधा कल्प तो राज्य करते हैं। दोनों का बीच में टाग ऑफ वार, तो ये रावण एक पक्ष में खींचते हैं तो राम एक पक्ष में खींचते हैं, तो जीत तो राम का ही होता है। मनुष्य तो तो सब पतित है ना, तुम भी पहले पतित थे, अब पतित पावन आकर तुमको तो पावन बनने की ज्ञान दे रहा है, स्पिरिचुअल नॉलेज दे रहा है। योग और ज्ञान ये तुम्हारा संजीवनी बूटी है। कितना सुंदर बात बाबा समझाते हैं। पहले तो बाप के साथ योग चाहिए, तो अपने को आत्मा समझ करके बाप का साथ हमारा ये अविनाशी नाता जोड़ना चाहिए। दुनिया में बाप अलग देखो, टीचर अलग, गुरु अलग होता है, तो अलग अलग तो व्यक्तियों का साथ हमारा नाता जोड़ना पड़ता है, याद करना पड़ता है अलग अलग रूप में। फलाना टीचर हमको पढ़ाते हैं, तुम तीनों ही संबंधों से एक को ही याद करते हो। तो एक परमात्मा ही तुम्हारा बाप है, एक परमात्मा ही तुम्हारा टीचर है, एक परमात्मा ही तुम्हारा सदगुरु है। तुम्हें भिन्न भिन्न जगह पर जाने का कोई ज़रूरी नहीं है। ये भी बाबा ने बहुत आसान बना दिया है हमारा इस समय ब्राह्मण जीवन। तीनों का नाम एक ही है, प्रसिद्ध है, शिव है। तो परम प्रिय परमपिता, परम प्रिय शिक्षक, परम प्रिय सदगुरु, तो वो एक ही है ना। तो मनुष्य तो टीचर को अलग, गुरु को अलग, बाप को अलग याद करेंगे, तो अलग अलग जगह पर जाएंगे। तो यहाँ बाबा कितना हमें आसान जीवन बना दिया। तो उन्हों का नाम रूप अलग अलग होता है दुनिया में, बाप, टीचर, गुरु का अलग अलग रूप होता है। यहाँ तीनों का नाम रूप एक ही बुद्धि में आता है ना। तो ये एक को ही बुद्धि में बिठाओ तो तीनों का संबंध जुड़ जाएगा, तीनों से हमें फायदा मिलता रहेगा। रूप वो निराकार है, नाम शिव है, वो हमारा बाप, वो टीचर, वो सदगुरु है। बुद्धि में एक एक ही याद आता है ना। तो ये हमारा इस समय बहुत बहुत जरूरी है, एक का याद में हमें खोए रहना है। शिव बाबा कहते बच्चे मैं आता हूँ तुम बच्चों को इस मृत्यु लोक से ले जाने के लिए, तो जिसके तो असर भी तुम देख रहे हो ना। तो बलवान बनने में माया बहुत सामना करती है, विघ्न डालती है, तुम बहुत चोट खाते हो। माया कभी जोर से थप्पड़ भी मारती है, तुम्हें गिरा भी देता है, कभी हल्का कभी जोर से तुम्हें थप्पड़ लगता है तो तुम्हें बहुत दुख होता है। तो जोर से ऐसा मारती है माया जो विकार में भी गिर पड़ते हैं, तुम सत्यानाशा तुम्हारा हो जाता, तुम बहुत खड्डे में पड़ जाते हो। तो फिर वो असर तो बहुत समय चलता है। तो अगर तुम एक बार गिर जाओ तो तुम खड़ा होने में तुम्हें बहुत बहुत समय लगता है। बुद्धि को जैसे ताला लग जाता है तो बाबा का प्रति तुम्हारा कोई तो संजोग नहीं रहता है। अब बाप कहते हैं बच्चे माया भुलाने की बहुत कोशिश करेगी, बहुत कोशिश करेगी, लेकिन सावधान, माया का माया का इशारा को तुम्हें समझना चाहिए, माया को तुम्हें समझना चाहिए, परंतु तुम भूलना नहीं। जितना तुम मेरी को याद करोगे तो वर्षा भी बुद्धि में आएगा और ऊंच पद भी तुम पाओगे। ये भी कंडीशन बाबा ने हमें समझाया, ये भी बाबा ने हमें तो ऐलान दे दिया। ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसको बाप का वर्षा याद ना आए। बाबा कहते हैं तो कोई सिंपल बात है, भगवान से हमें क्या मिलने वाला, वर्षा तो बच्चों से छिप नहीं सकता। तो ये भी साधारण बात बाबा समझाते हैं, थोड़ा प्रैक्टिस करो ये तुम्हारा नेचुरल हो जाएगा। तुम भी जानते हो ना कि हम विश्व के बादशाही ले सकते हैं, यह हमारा तो बस का बात है, ये असंभव कोई बात नहीं। नंबर नंबर बार पुरुषार्थ अनुसार हम भी बाबा से भगवान से वर्षा ले सकते हैं। ये वर्षा लेना हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। सब एक जैसी राजधानी तो नहीं ले पाएंगे, भिन्न भिन्न पद हमारा होगा, तो यह राजधानी स्थापन हो रही है। कोई क्या बनेगा, कोई क्या बनेगा। तो और जो आते हैं वो कोई राजधानी स्थापन नहीं करते। संसार में तो बहुत आते हैं धर्मात्मा, तो धीरे धीरे महात्मा, तो ये गुरु आत्मा, पुण्य आत्मा बहुत आते हैं, लेकिन राजधानी को स्थापन नहीं करते। एक सिवाय एक परम पिता परमात्मा के। ऐसे नहीं कहेंगे कि वो रावण के राज्य में आते हैं, तो रावण का कनेक्शन है ही भारत के साथ, तो यहाँ है रावण को, यहाँ ही रावण को जलाते हैं, तो और तरफ तो रावण को जानते ही नहीं है। रावण को क्या जलाएंगे, रावण का परी रावण का बारे में उनका कोई शिक्षा ही नहीं। आधा कल्प के बाद रावण राज्य होता है इस भारत में, द्वापर से शुरू होता है रावण राज्य, चलता है ढाई हजार साल। तो ये जानकारी इस समय हमें मिलता है। जरूर सूर्यवंशी व चंद्रवंशी वालों से ही तो इस्लामी धर्म वाले निकले होंगे। ये भी सुंदर बात बाबा समझाते हैं। तो इस्लामी बुद्धि क्राइस्ट कहाँ से आया, उसका ओरिजिन तो ओरिजिन तो एक ही है, सूर्यवंशी या चंद्रवंशी। एक धर्म से ही फिर और बिरादरियां निकालती है ना। ऐसे नहीं वो बिरादरी निकली तो उस समय वह रावण राज्य होगा, नहीं, वो तो बाद में आते हैं, बाद में आते हैं, लेकिन वो तो ओरिजिनल तो एक ही है, एक ही धर्म से वो निकली हुई है। आज दुनिया में कितना लड़ाई झगड़ा मारामारी, कितना धर्म लेकर के कितना मतभेद चल रहा है। तो बाबा के बात मत पूछो। तो बाबा तो आकर राजधानी स्थापन करते हैं, ये काम करता है, तीन धर्म स्थापन करते हैं, ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय, और राजधानी स्थापन करते हैं। वो कोई आधा में, कोई क्वार्टर में आते हैं, तो इस्लाम आते हैं, तो बुद्ध आते हैं, क्रिश्चियन आते हैं, और तो धीरे धीरे तो वैरायटी धर्म वाले आते हैं। सतो प्रधान से फिर तमो प्रधान बनना है, उनके लिए अल्पकाल का शोक और बहुत काल का दुख है। तो ये भी खेल तो समझाया जाता है। ये सुख और दुख का खेल ये संसार में चलता है। देवी देवताओं आत्माओं को तो थोड़ा दुख मिलता है, ज़्यादा सुख मिलता है। बाकी आत्माओं के लिए तो थोड़ा सुख ज़्यादा दुख। तो ये भी बराबर हमें समझना चाहिए, ये सुख दुख का खेल हमें समझना चाहिए। तो पहले पावन थे, फिर पतित बनते हैं। तो पहले एक ही देवी देवता धर्म था, फिर और धर्मों की वृद्धि होती है, तो बाई प्लॉट आते रहते हैं। देवता खुद ही हिंदू बन जाते हैं, फिर किस्म किस्म को मल्टीप्लिकेशन होती रहती है। देवता धर्मों का जो था ना, तो वो अपने को हिंदू कहलाना शुरू करते हैं। इसका भी पीछे एक कहानी है। और फिर तो ये किस्म किस्म की मल्टीप्लिकेशन होती रहती है। तो एक आदि सनातन देव देवी धर्मों का आत्माओं को बहुत धर्मों वाले खींच लिया, अपने धर्मों में जाकर के कन्वर्ट कर लिया। तो आज आदि सनातन देव देवी धर्मों का तो बहुत संख्या बहुत ऊंचा होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। आज तो बहुत मिनिमम संख्या हो गया है। तो वो फिर अपने धर्म स्थापक के पीछारी चले जाते हैं। देवता धर्म प्राय लोप हो गया है। तो यो है सब देवी देवता धर्म वाले, परंतु अपने को देवता कह नहीं सकते, तो क्योंकि पवित्र नहीं रह सकते। पवित्रता के बगैर अपने को देवता कहलाना तो बेकायदा हो जाता है। तो ये भी तो बाबा कहे, तो इस समय तुम्हें समझना चाहिए, सूक्ष्म बात है। पवित्रता नहीं तो देवत्व नहीं, पवित्रता नहीं तो हमारा नाम भी नहीं। आदि सनातन देव देवी वो भी हम काट लेते हैं, वो भी हम छोड़ देते हैं, तो साधारण हिंदू कह करके चला देते हैं। जो असल देवी देवता थे तो वही फिर क्षत्रिय, फिर सौवैश्य, सो शूद्र बन जाते हैं। अभी फिर तुम तो ब्राह्मण बने हो, कितना भाग्यशाली तुम बने हो। ये बातें और धर्म वाले नहीं समझेंगे सिवाय तुम ब्राह्मण बच्चों के। देवता धर्म वाले ही यहाँ आएंगे, ये ज्ञान सुनेंगे, अपना भाग्य कमाएंगे, जमाएंगे, बाकी तो बाद में आते रहेंगे। तो उसको तो बाद में उसको तो बुद्धि में बैठेगा, ये तो दुनिया परिवर्तन होने वाला है, तो ये परिवर्तन होकर के तमो प्रधान से शतो प्रधान बनने वाला है। तो उस समय वो जागेंगे, जाग करके आएंगे, लेकिन उस समय टू लेट का बोर्ड लग जाएगा। आगे चल करके बुद्धि तो वृद्धि बहुत होगी, मुख वंशावली की तो वृद्धि होती है। प्रजापिता ब्रह्मा ब्राह्मण धर्म अब स्थापन करते हैं। प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे जरूर ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ होंगे, आपस में पवित्रता का बहुत शक्तिशाली धागा रहेगा।
बंधन रहेगा। ब्राह्मण वर्ण वाले ही देवता बनेंगे ना, तो इसीलिए बाबा कहते हैं तुम्हारा ब्राह्मण इस समय ब्राह्मण बहुत ऊंचा, तो ऊंचा स्थिति में तुम रहने वाले हो, तो सभी का साथ एक पवित्र संपर्क रहेगा। हम सब भाई बहन हैं, ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ हैं, तो हम कभी विकार में नहीं जा सकते हैं। तो ये सूत्र लेकर के तुम जीवन को बहुत सुंदर बनाते हो। ढेर आकर नॉलेज लेंगे, क्योंकि नॉलेज बहुत जरूरी होगा। तुम पुरुषार्थ करते हो सूर्यवंशी राजधानी राजधानी में आने के लिए, तो उसमें भी मुख्य है आठ, बाकी तो वृद्धि हो जाती है। आठ दाना का बहुत महत्व होता है। जो मम्मा बाबा का बनेंगे तो कुछ सुनेंगे तो वो आ जाएंगे सतयुग में, स्वर्ग में आ जाएंगे। प्रदर्शनी में ढेर आते हैं ना, तो बाबा समझाते ये तो अभी राजधानी स्थापन हो रहा है, कोई प्रजा बनेंगे, कोई प्रजा का प्रजा बनेंगे, कोई क्या बनेंगे, कोई क्या बनेंगे। उसमें कोई निकालते हैं जो अच्छी रीति पुरुषार्थ करते हैं। तो बाबा कहते हैं कोर्टों में कोई, कोई में भी कोई अच्छा रीति पुरुषार्थ करके तो बड़ा पद लेने वाला। तो पहले पहले बाप का परिचय जरूर देना चाहिए, फिर करके कोई तो लिंग रूप कहते, बा ज्योति रूप कहते बाबा, तो समझने से ब्रह्म, तो ब्रह्म जो महातत्व है उनको फिर भगवान नहीं कह सकते। ये भी तो ये सिद्धांत बाबा ने बता दिया। तो जब लिंगों को, ज्योति को बाबा समझेंगे तो ब्रह्म तत्व को सन्यासी वालों ने इतना दिन जो भगवान नाम पर अखा दिया तो वो तुम्हारा तो बुद्धि से, दिमाग से निकाल जाएगा। ये बाप का साथ तुम्हारा रिलेशन होगा, बाप का साथ तुम्हारा दोस्ती होगी, बाप का साथ तुम्हारा संबंध होगा, बहुत खुशी में जीवन जीते रहेंगे। परमपिता परमात्मा तो नॉलेजफुल हो ना, तो ब्रह्मा नॉलेजफुल थोड़ी ही है, ब्रह्मा को याद बिल्कुल नहीं करना है। तुम पूछते हो ना तो आत्मा का रूप क्या है, तो लिंगों को देते हैं, क्योंकि लिंग रूप को ही पूजा होता है, लिंग रूप की ही पूजा होता है। तो ये शिवलिंगों का साथ तो पूजा होता है, तो स्टार की पूजा तो कहा होता नहीं है। तो इसीलिए न जानने कारण फिर कुछ ना कुछ बना देते हैं, तो अंगूठी मिसल बना देते हैं, तो ठिक्कर भीतर सब में भगवान कह देते हैं, जो मुंह में आया वो बता देते हैं। बाप समझाते हैं आत्मा तो स्टार है बच्चे, ये गलती मत करो। आत्माओं का इकट्ठा झुंड भी देख सकते हो, साक्षात्कार तुम्हारा हो सकता है। जब सभी आत्माएं वापस जाएंगी तो बड़ा झुंड होगा ना, ये अंतिम समय का बात है, तो ये तुम्हें बहुतों को साक्षात्कार होगा। तो अभी से तुम इसी सूत्र में टिके रहो। उनको कहा जाता है सूक्ष्म से भी सूक्ष्म साक्षात्कार से कोई तुम्हारा तो समझ नहीं आएगा, कोई फायदा नहीं है। समझो किसको शिव शिव का अथवा ब्रह्मा विष्णु शंकर का साक्षात्कार भी हो, परंतु फायदा तो कुछ नहीं है। पुरुषार्थ तो तुम्हें करना चाहिए। तो यहाँ तो सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानना होता है, तो ये पढ़ना होता है, नॉलेज को समझना होता है। तो यह है मूल बात है। तो मूल बात को तुम छोटा कर दो तो होगा तो नहीं ना। यह पढ़ाई है, ये पढ़ाई लेसन तुम्हें पढ़ना चाहिए। परमात्मा भी एक स्टार है। इतनी छोटी चीज को, चीज की देखो कितनी महिमा होता है। ये छोटी चीज को ना जानने के कारण हम कितना दुखी हो गई है। ज्ञान का सागर, प्रेम का सागर, सुख का सागर, तो वही सारा काम करते रहते हैं। ये छोटा स्टार, छोटा बिंदु परमात्मा, तो इनको कहा जाता अति तो गुज्झ बातें जो दुनिया वाले कोई समझना नहीं चाहते हैं तो समझते भी नहीं है। तो बाप कहते बच्चे बुद्धि में तो आना चाहिए ना, ऊपर स्वर्ग का रचयिता है तो वो तो ब्रह्म महातत्व में है। कहते भी हैं जरूर भगवान कहा ना कहा आया हुआ है। तो अगर गीता का भगवान से कृष्ण होता तो वो देहदारी तो कोई छिप ना सके। छोटा बच्चा भी उनका नाम जानते हैं, उनका चित्र देख करके समझ लेता है, तो वो तो कभी छिप नहीं सकते। लेकिन तो सूक्ष्म होने के कारण, बिंदु होने के कारण उनको कोई समझ नहीं पाते हैं। ये तो बिल्कुल ही गुज्ज बात है। कभी सुना ही नहीं कि परमपिता परमात्मा क्या चीज़ है, आत्मा क्या चीज़ है। तो सिर्फ कह देते हैं भ्रुकुटी के बीच में चमकता है अजब सितारा, फिर उनको परमपिता परमात्मा कह देते हैं। तो ये तो मन में बिठाना, बुद्धि में बिठाना, ये कोई मामूली बात नहीं है। अब आत्मा और परमात्मा के रूप में फर्क तो कुछ भी नहीं पड़ता है, एक ही जैसा है, एक ही रूप है, तो एक ही साइज का है। तो क्या परमात्मा कोई भारी चीज़ है? तो क्या वो बहुत रोशनी देने वाला है? नहीं ना। तो वो तो सिर्फ नॉलेजफुल है, छोटा बिंदु है लेकिन गुण में वो सिंधु है, नॉलेजफुल है। गति सदगति के लिए वो ज्ञान देते हैं आत्माओं को, तो ज्ञान सागर भी वो हो गया, दया का सागर भी वो हो गया। तो जितना गुण और शक्ति हमें चाहिए, सभी गुण और शक्ति का वो सागर है। ये छोटी सी बात हमें धारण करना चाहिए, समझना चाहिए। तो अब ज्ञान का सागर परमपिता परमात्मा को कहेंगे या रावण मत पर चलने वाले मनुष्य को? तो ये भी सूक्ष्म बात अपने आप से पूछना चाहिए। बाप कहते बच्चे मैं अथॉरिटी हूँ, बाकी तो यह सब भक्ति मार्ग की सामग्री है जो तुम इतना सालों से करते आए हो। ब्रह्मा के हाथ में तो शस्त्र दिखाते हैं, परंतु शस्त्र दिखाते परंतु तो उनको मालूम ही नहीं कि ब्रह्मा कौन है। तो ना ना ब्रह्मा को मालूम है और शास्त्र उनको हाथ में दे दिया, तो वास्तव में इसका अर्थ क्या है वो भी जानते नहीं। आध्यात्मिक अर्थ इस समय परमपिता परमात्मा आकर के तो ये हमें खोल के बताते हैं। बाप कहते हैं।
मैंने आगे भी कहा कि मैं साधारण बुरे तन में आता हूँ, इस नंदीगण में, नंदीगण से आकर नॉलेज सुनाता हूँ, अर्थात ब्रह्मा तन में आता हूँ, पुरुष का तन में आता हूँ। नंदी गाभी नहीं कहा। मनुष्य भागीरथी भी दिखाते हैं, भागीरथ भी दिखाते हैं तो गौ मुख भी दिखाते हैं। और भागीरथ तो भागीरथ से भी गंगा, तो बेल से भी गंगा दिखाते हैं। तो मनुष्य का जो मन में आया वो बताते रहते, वो चित्र बनाते रहते हैं। तो मूल बात क्या है, इसका अर्थ क्या है, आध्यात्मिक तो इसका जागृति क्या है, इस समय परमपिता परमात्मा आकर समझाते हैं। राइट रॉन्ग क्या है समझ नहीं सकते। भक्ति किया, चित्र बनाया तो उच्चारण करते आया, लेकिन पिता आकर के सभी तो ये तो उलझी हुई बात को सुलझाते हैं। क्या बेल जानवर से गंगा निकली है? क्या मन में विवेक में ये बैठता है? गौमुख दिखाते हैं तो गौ तो होनी चाहिए। नंदीगण को बैल दिखाते हैं, यो मेल तो बराबर है, ब्रह्मा तो पुरुष है ना, मनुष्य है। अगर गौ तो कहे तो वो भी माता, माता तो है ना। तो ब्रह्मा, ब्रह्मा पुरुष होते हुए भी तो वो माता का काम किया है, ब्रह्मा बड़ी माँ। तो बाबा ये छोटी छोटी बात को हमें अभी श्रृंगारते हैं, अभी समझाते हैं। इन बातों को मनुष्य बिल्कुल ही भूले हुए हैं। राइट कुछ भी बताते नहीं। ब्रह्मा द्वारा सूर्यवंशी राज्यों की स्थापना हो रही है, तो यहाँ कोई राजा ही तो है नहीं। यह बेहद का बाप बेहद का राज्य देते हैं। पराई से जो सूर्यवंशी चंद्रवंशी पराने पराने के होंगे तो उनकी बुद्धि में ही यो बैठेगा, नहीं तो कोई कितना भी कोशिश करे उनको बुद्धि में बैठेगा नहीं, विश्वास नहीं होगा, निश्चय नहीं होगा। तुम, तुम बाबा का ये बहुत तो सिकिलदे बच्चे हो, तुम्हारी बुद्धि में तो प्यार से बैठेगा। तुम प्यार से बाबा को याद करते हो, ज्ञान को समझते हो। पहले यह निश्चय चाहिए कि शिव बाबा ही हमको साथ ले जाएंगे, साथ ले जाएंगे। दुनिया में कोई नहीं अपना, कोई और गुरु को गुरु गुसाई की यो कहने की ताकत ही नहीं, मैं तुम्हें साथ ले जाऊंगा। पतित पावन तो एक ही बाप है, उनको ही याद करते हैं, आकर के पावन बनाओ। वो वचन देते हैं, बच्चे तुम्हें पवित्र बना करके साथ में ले जाऊंगा। और दुनिया में किसी का ताकत नहीं है। नई सो पुरानी, पुरानी सो नई, ये तो होना ही है ना। परमपिता परमात्मा के सिवाय पावन दुनिया कोई बना नहीं सकते। ये शक्तिशाली अथॉरिटी परमपिता का तो पास है। बाप से ही सूर्यवंशी और चंद्रवंशी राजाई का वर्षा मिलता है। तो यहाँ तो कुछ भी राजाई है नहीं। देखो ये प्रजा का प्रजा पर राज्य चल रहा है, राजाई कुछ भी नहीं है, प्रजा कितना दुख में है। तो यह बड़ी समझने की बात है। मनुष्य समझते हैं शास्त्र तो सच्चे है, क्योंकि भगवान, भगवान ने तो बनाए हैं। तो उन्हों की ये पता ही नहीं, तो भगवान ने मनुष्य के तन में आकर के गीता सुनाई है। कहाँ शास्त्रों का बात या कहाँ डायरेक्ट तो उबाचो, तो भगवान उबाचो, भगवान कोई मनुष्य का मुख से बात कर रहा है, तो ये कोई साधारण बात नहीं है। उस पर कृष्ण का नाम डाल दिया है, तो ये शास्त्र बना करके मनुष्य का नाम डाल दिया है, तो ये गीता को खंडित कर दिया है। यह भूल जब तो बुद्धि से निकले तब हमारा ये उन्नति हो सकता है। हमारा ये ज्ञान मार्ग में तो हमारा ज्ञान मार्ग का ये सारी सूक्ष्म बात हमारा बुद्धि में बैठ सकता है। पहले शिव बाबा को तो जाने तब समझे कि वो स्वर्ग की स्थापना करते हैं, कितना आसानी से स्थापना करते हैं। जानते नहीं तो लड़ते झगड़ते रहते हैं, तर्क करते रहते हैं। बाप कहेंगे तुम स्वर्ग में ऊंच पद पाने के लायक नहीं हो। अगर भगवान को नज़दीक पाकर के भगवान को समझ नहीं पाते हैं तो बाबा कहते तुम स्वर्ग में तुम्हारा कोई पार्ट नहीं है। बाबा कोई अभिसंपत नहीं देते हैं, बाबा ने प्रेडिक्शन कर देता है किसको भाग्यों में बैठता है किसको भाग्यों में नहीं बैठता है। दैवी गुण वाले नहीं हो, धारणा नहीं होता तो विकार जरूर होंगे। तो इसीलिए बाबा स्पष्ट बताते हैं तुम्हारे दैवी गुण नहीं, तुम्हारा जीवन में परिवर्तन नहीं होता तो तुम तो, तो विकार में जाएंगे। तो भल कोई बुरे है, क्रोध तो उनमें भी बहुत है ना, क्रोध बुरा नहीं होता है। आजकल बुरे भी विकार में जाते हैं। बाबा कहते हैं काम महाशत्रु बच्चे, मनुष्य के लिए फिर मित्र है, काम मित्र है, क्रोध मित्र है। तो विकार के लिए देखो कितना तंग करते हैं। रावण सभी का मित्र है ना, तो विष की, तो विष का विष से पैदाइश होता है, विष की पैदाइश माना रावण की पैदाइश, तो मनुष्य जानते ही नहीं। तो बाप की श्रीमत पर चले तब सपूत कहलाए। विकर्म करते हैं तो झट सावधानी दी जाती है। बाबा बच्चों को बहुत सीधा रीति चलाते हैं, लेकिन बच्चे गलती करते रहते हैं। तो बच्चों का ये गलती करना तो ये बाबा समझाते हैं इस ज्ञान मार्ग में चल करके तुम्हारा ये उचित नहीं है, नहीं तो तुम्हें बहुत डंडा खाना पड़ेगा। बहुतों बहुतों में बहुत कुछ आदत रहती है, झूठ बोलने की, चोरी करने की, मांगने की। बाबा कहते बच्चे मैं तो दाता हूँ ना, दाता के बच्चे तुम हो, तो तुम कोई से मांगते क्यों हो? मैं तो इतना ढेर के ढेर तुम्हें सामग्री देता हो। तो जिसको इंश्योर करना होगा तो वह आप ही करेंगे। अर्थात ये अविनाशी अश्वमेध गीता ज्ञान यज्ञ में जो जमा करना होगा तो वो इशारा से समझ जाएंगे। जिस समय उसका हाथ में आएगा तो वो जरूर वो सफल करेंगे, कभी भी मांगेंगे नहीं। आज बाबा का जन्मदिन है तो कुछ तो भेजे, ऐसे मांगो नहीं। ये बाबा का इंसल्ट करना बराबर है। समझाना है, इंश्योर करना है तो भल करो, तो करो। तो बाबा का लाखों बच्चा है, कोई ना कोई तो करेगा। बिंदु बिंदु होकर के बाबा का ये कारोबार चलता रहता है। बाबा किसी से भीख नहीं मांगता है। भक्ति मार्ग में मनुष्य अपने को इंश्योर करते हैं ईश्वर के पास। तो जिसको दान कहा जाता उसका भी फल बाप देता है।
तो एक जन्म के लिए मिलता है, वो है हद का इंश्योरेंस, तो यह है बेहद का इंश्योरेंस। तो ये भक्ति में एक जन्म का साथ इसका लेना देना है। यहाँ तो बाबा समझाते हैं इक्कीस जन्म तुम्हारा साथ चलने वाला है। ये साधारण बात नहीं है। जब डायरेक्ट भगवान आते हैं, यह बात कोई कोर्टों में कोई समझते हैं। भक्ति मार्ग में कहते आए हैं परमपिता परमात्मा ने यह भक्ति का फल दिया है। तो साहूकार होगा तो कहेगा यो पास्ट कर्मों का फल मिला है। तो कोई गरीब है क्योंकि इंश्योरेंस नहीं किया है इसलिए धन नहीं मिलता। तो ये बात चलता ही रहता है। बाप कहते हैं मेरे पास ही सब इंश्योरेंस करते हैं, तो कहते हैं यह भगवान ने दिया है। भक्ति मार्ग में तुम इंश्योरेंस करते हो हद का, ये भी बात को याद करो। अब डायरेक्ट बेहद का इंश्योरेंस तो कराने के लिए भगवान आया है। मात पिता मात पिता ने देखो इंश्योरेंस किया है तो एक झटकों से तो मात पिता बाबा का बन गया। तो कितना रिटर्न में देते हैं। सतयुग का पहला नंबर उनको मिल जाता है, लक्ष्मी Narayan वो बन जाता है, माता पिता लक्ष्मी Narayan बन जाता है। यह कम बात नहीं है। कन्या के पास तो पैसा होता ही नहीं, तो वो फिर इस सर्विस में लग जाए तो सबसे ऊंचा पद पा सकती है। इसका उदाहरण हमारा मामा है। मामा ने कुछ भी इंश्योरेंस नहीं किया ना, मामा जब यज्ञ में आया कुछ भी लेकर के नहीं आया, हाँ तो शरीर इस सर्विस में दे दिया, तो हड्डी हड्डी दे दिया, तो कितना ऊंच पद मिल गया मामा को। बाबा ने रिजल्ट आउट कर दिया, मामा लक्ष्मी बनने वाली है। तो आत्मा जानती है तो मैं इस शरीर से बेहद के बाप की सेवा कर रही हूँ। तो जगदम्बा का कितना बड़ा मर्तबा है देखो, जगदम्बा ज्ञान गणेश्वरी फिर राज राजेश्वरी बनेगी। जगदम्बा बाबा का एक एक अक्षर को तो कितना अच्छा रीति धारण किया, तब तो अगले जन्मों में वो राजे राजेश्वरी बनने वाली है। तो ये सब कुछ तुम ही जानते हो और दुनिया में कोई जानते नहीं, कोई ज्ञान मार्ग में चलने वाले नहीं है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, सपूत बनने के लिए बाप की श्रीमत पर चलना है। ये तो स्ट्रिक्ट धारणा बाबा ने हमें समझा दिया है। जो भी बुरे आदत है मांगने की, चोरी करने की, बात झूठ बोलने की, ये निकाल देना है। ये तो मैलापन है, ये मैलापन निकालो तो बाबा का बच्चा बन जाओगे। ये पहला धारणा है। दूसरा धारणा, अपना सब कुछ बाबा के पास इंश्योर करना, शरीर भी ईश्वरीय सेवा में लगाना है। माया की प्रवेशता किसी भी कारण से ना हो जाए तो इससे सावधान रहना चाहिए। बाबा हमें सावधानी देते हैं, लेकिन माया कम नहीं है, माया से हमें बच के रहना। वरदान, सदा हर कर्म में रूहानी नशे का अनुभव।
तो करने और कराने वाले खुश नसीब भव। हम खुश नसीब आत्मा बन सकते हैं आसानी से। तो इसका अर्थ बाबा समझाते हैं संगम युग पर तो आप बच्चे सबसे अधिक खुशनसीब हो। कैसे? क्योंकि स्वयं भगवान ने आपको पसंद कर लिया। आप भगवान के हो गए हो, बेहद के मालिक बन गए भगवान की। तो डिक्शनरी में तो हु इज हु में आपका नाम है। बाबा समझाते इतना बड़ा भाग्य और किसका हो सकता है, तो तुम्हारा ही तो होता है। तो बेहद का बाप मिला, बेहद का राज्य भाग्य मिला, बेहद का खजाना मिला, तो यही नशा सदा रहे तो अतीन्द्रिय सुख का अनुभव होता रहेगा। तो यह है बेहद का रूहानी नशा। इसका अनुभव तो करते और कराते रहो, तब कहेंगे खुशनसीब आत्मा। आज का स्लोगन है साधनों को सेवा में, सेवा के प्रति यूज करो, आराम पसंद बनने की नहीं। ये साधन साइंस का कितना भी निकालते हैं वो सेवा के लिए इस्तेमाल करो। अभी अभी तो ये काम में लगाओ, अभी अभी डिटैच हो जाओ, तो उससे लगाव झुकाव मत करो, तो आराम पसंद नहीं करो, तब कहेंगे ये बेहद का तो वैराग्य वृत्ति। तो आज का समान है मैं खुशनसीब आत्मा हूँ। अच्छा, om Shanti.